दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कोविड हेल्थ असिस्टेंट, कोविड स्वास्थ्य सहायक। पिछले साल जून के महीने से लेके और फरवरी 2022 तक कोविड हेल्थ असिस्टेंट लगाए गए थे। सबसे लेट जो ज्वाइन कराया था कोटा ने कराया था फरवरी 2022 में, और 31 मार्च को हटा दिया गया था एक लाइन के आदेश से 28,000 कोविड हेल्थ असिस्टेंट को। इसके बाद 1 अप्रैल से धरना प्रदर्शन चला और 30 जून तक चला। 30 जून की रात्रि को धरना प्रदर्शन पुलिस प्रशासन के द्वारा हटा दिया गया था और उसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से CHA प्रतिनिधिमंडल की मुलाकात करवाई गई थी। उन बातों को भी 15 दिन 20 दिन का जो वक्त है वो यहाँ पे गुजर चुका, या महीना ही मान के चल सकते हैं आप लोग। अब दोस्तों बात ये है कि कोविड हेल्थ असिस्टेंट ने मुलाकात की थी सीएम गहलोत से, और दोस्तों जो अखिल अरोड़ा सी जी हैं, जो फाइनेंस के सेक्रेटरी हैं, जिनके सिग्नेचर बहुत अहम है अगर कोविड हेल्थ असिस्टेंट को वापस से नौकरी दी जाती है तो। लेकिन दोस्तों महीने भर का टाइम गुजर जाने के बाद भी लगातार CHA उसी जगह पे हैं जहां पर वो लोग 1 अप्रैल को हो गए थे। यानी कि अभी तक कोई भी जो संभावना है, जो पॉसिबिलिटी है जॉब की, वो यहाँ पे नहीं लग रही है। अब इसी को लेकर के क्या है दोस्तों, कल भी आप लोगों ने एक वीडियो देखा होगा मोहनलाल शर्मा करके, ठीक है, उन्होंने बताया था, वो आप लोगों ने खैर सुन लिया होगा। मैंने भी उस वीडियो को वॉच किया और उसमें जो जानकारी दी गई थी ये बताया गया था मोहनलाल शर्मा के द्वारा, ठीक है। नाम अगर उनका सही ले रहा हूँ तो आप लोग कमेंट में ज़रूर वेरीफाई कीजिएगा। तो दोस्तों उन्होंने बताया है कि अखिल अरोड़ा जी से उन्होंने मुलाकात की। अखिल अरोड़ा जी ने उनको एक तरीके से बेरुखेपन से कहा कि आपका काम चल रहा, बार बार यहाँ पर ना आए, आपका काम चल रहा है और अगर आपका काम नहीं चल रहा होता, हमें कुछ नहीं करना होता तो हम आपकी सीएम से मुलाकात नहीं करवाए करवाते। तो ये जो रवैया है एक ऑफिसर्स का, आप लोग देख सकते हैं कितनी संजीदगी यहाँ पे नज़र आती है, कितनी नहीं आती, आप लोगों के सामने है। यानी कि CHA को लगातार सरकार के द्वारा मीठी जो गोलियां हैं वो दी जा रही हैं और वो भी बिना पानी के। तो ये फ़िलहाल की स्थिति है और इस स्थिति में अब कंडीशंस क्या बचती हैं। <clears throat> तो यहाँ पर जो रवि चावला हैं, जो इस आंदोलन को लीड कर रहे थे, उन्होंने भी कहा है, कल ट्वीट किया था देर रात को, बहुत धैर्य रख लिया अब और नहीं, अब से सभी मंत्रियों विधायकों का घेराव किया जाएगा। 11 अगस्त को हनुमानगढ़ गोगामेड़ी में जो शकुंतला रावत हैं, हमारे विधानसभा से हैं, ये हमारी विधायिका हैं, तो इनका घेराव यहाँ पर गोगामेड़ी में किया जाएगा हनुमानगढ़ में 11 अगस्त को। CHO को नौकरी नहीं तो कांग्रेस को वोट नहीं, ये हैशटैग के साथ ये ट्वीट है किया गया था।
तो आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से सरकार के द्वारा बेरुखापन अपनाया गया और सरकार ने जो प्रक्रिया अपनाई दोस्तों, जो जिस तरीके से कहा गया कि हम आधे को बोनस दे देंगे, आधे को हम नौकरी दे देंगे, दो टुकड़ों में भर्तियां निकाल देंगे, तो कहीं ना कहीं वो सारी की सारी जो चीज़ें थी, जो बातें थी, कहीं ना कहीं वो सारी की सारी कानूनी रूप से भी सही नहीं थी। यानी कि जब 18 से 20 हज़ार भर्तियां संविदा पर निकाली जाएं तब तो सीएचए सब एक साथ शामिल हो सकते हैं, अन्यथा नहीं। बोनस का जो आधार है तो दोस्तों तीन सौ पैंसठ दिन का होता है, 365 डेज का। उसके लिए भी अगर बोनस भी देना है तो उसके लिए भी सरकार को कैबिनेट की मीटिंग बुला करके या सीएम गहलोत को खुद को अप्रूवल एक फ़ैसला लेना होगा कि इस तरीके से हम बोनस देंगे। अब बोनस का भी नहीं बताया कि परमानेंट भर्तियों में दिया जाएगा या अन्य भर्तियों में, क्योंकि दोस्तों परमानेंट भर्तियों में जो बोनस का मामला है एक साल का होता है, एक साल आपने काम किया तो ही बोनस मिलेगा, अन्यथा नहीं मिलेगा। लेकिन सीएचए में किसी ने भी एक साल काम नहीं किया, अमूमन हद मार के दस महीने, और उसमें भी दस महीने मान सकते हैं, ठीक है। और कई कई ज़िलों में तो ऐसे थे जिन्होंने दो महीने ही काम किया, तीन महीने ही काम किया, तो वो एक तो दस महीने काम करना वाला बोनस लेगा, एक यहाँ पर तीन महीने वाला या पैंतालीस पचास दिन जिन्होंने किया वो लेगा। तो ये भी यहाँ पर पेचीदगियाँ हैं। तो कानूनी रूप से जो बातें कही गई थी सीएम से मुलाकात के बाद अखिल अरोड़ा जी ने जो बताया था वो कहीं ना कहीं सही नहीं था। और मैंने उसी दिन भी उस वीडियो में भी बताया था कि ये सही नहीं है, कानूनी रूप से इनको बताना चाहिए था किस तरीके से क्या किया जाएगा। लेकिन वही ढाक के तीन पात जिस तरीके से सरकारें करती हैं वैसा ही यहाँ पे गहलोत सरकार कर रही है। तो 11 जुलाई को, सॉरी 11 अगस्त को जो है ये घेराव यहाँ पे किया जाएगा शकुंतला रावत जी का गोगा मेडी हनुमानगढ़ में। सीएचए जो रवि चावला हैं उनके द्वारा ये ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी गई। मेरा तो आप सभी से यही निवेदन है कि दोस्तों देखिए, सरकार कब एक्शन लेगी कह नहीं सकते, लेकिन आप लोगों के लिए वैकेंसी जा रही हैं सीएचओ की, जो लोग तैयारी कर सकते हैं, जो अच्छा पढ़ सकते हैं वो सीएचओ की तैयारी पे लगे। इसके अलावा दोस्तों परमानेंट जो भर्ती है नर्सिंग स्टाफ की और एएनएम जीएनएम की वो भी आएगी। तो ऑप्शंस आप लोगों के पास बहुत सारे हैं, जिनके पास जो बीएससी नर्सिंग पास आउट हैं या फिर पोस्ट बीएससी जिन्होंने कर रखी है और जिनके पास दो साल के पचास बेड के हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस है, वो एम्स नॉरसेट में ज़रूर ट्राई करें। तो काफ़ी ऑप्शंस आप लोगों के पास हैं, सिर्फ सीएचए को ही लेकर के आप ना बैठ जाएं। हमारी भी मनोकामना है, शुभकामना है कि आप लोगों को वापस से नौकरी दी जाए, लेकिन जो लोग कर सकते हैं, जो तैयारी कर सकते हैं, जो पेपर पास कर सकते हैं, वो अपने पेपर की तैयारी ज़रूर करें। सीएचओ की भर्ती आएगी उसकी तैयारी कर सकते हैं, एएनएम जीएनएम की आएगी परमानेंट भर्ती राजस्थान में, उसके लिए अभी थोड़ा सा असमंजस सा चल रहा है किस तरीके से भर्ती हो, क्या हो क्या नहीं हो, वो काफ़ी काफ़ी जल्द वो मैटर सॉर्ट आउट हो जाएगा।
और इसके अलावा दोस्तों नॉरसेट का भी आप लोग तैयारी कर सकते हैं। तो जो तैयारी कर सकते हैं, जो क्वालिफिकेशन को पूरा करते हैं, वो ज़रूर अपनी तैयारी में लगे रहें। और CHA का अभी कुछ भी कह पाना मुश्किल है, क्योंकि जिस तरीके का सरकार का रवैया है, ऑफिसर्स का रवैया है, उसे देखकर यही लगता है कि ये पागल बनाने से ज़्यादा कुछ नहीं है। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में जो मेरे विचार थे, जो जानकारी थी, उसको मैंने आप लोगों से साझा किया। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरी शुभकामनाएं, मेरी सहानुभूति आप लोगों के साथ हमेशा से है और रहेगी। धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय भारत।